जब सपने देखेंगे, हजार मुसीविते आएंगी, एक दिन ओह हसीन मंजर आएगा, जब सफलता सोर मचाएगी नमस्कार, आज फिर Magnetic Effect of Current के एक टॉपिक, Conversion of Galvanometer into an Ammeter पे डिसकुशन करेंगे और आज का ये टॉपिक जो है, वो Practical Point of View से भी काफी important है इस हिसाब से आप देखेंगे, एक Galvanometer का सिंबल मैंने draw करके रखा है इस Galvanometer के सिंबल में मैंने ये दिखाने की कोशिस किया कि ये Galvanometer है और इसी का एक डाइग्राम मैंने यहाँ भी बना कर रखा है Galvanometer का 0 जो होता है pointer, वो middle में होता है और दोनों साइट deflection ने सोग कर सकता है एक साइट अगर आपने 10 mA लास्ट रेंज लिया है तो दूसरे साइट माइनिस 10 mA लेंगे अब सपोच किजिए कि इस Galvanometer से आपने 1 mA current पास कराया तो ऐसे केस में Galvanometer क्या करेगा अपना जो position है यह 1 mA जहां पर है वहाँ सोग करेगा आप इसको change करेंगे, अगर 2 mA करते हैं तो यह अपना position further change कर लेगा, 2 mA पर आ जाएगा अगर इसको आप 10 mA जो final मैंने देकर रखा है वहाँ करेंगे, तो यह full scale deflection मतलब यहाँ सो करेगा ऐसे केस में, अब अगर further आप current बढ़ाते हैं तो क्या होगा, ऐसे Galvanometer को a small current measure करने के लिए detect करने के लिए ही design किया गया है अब यहाँ पर 20 mA अगर आपने कर दिया तो 20 mA होने पे यह अब deflection सो नहीं करेगा जहाँ है, वहीं पर constant हो जाएगा मतलब 10 mA के pointer पे ही इस्थिर रहेगा अब अगर आप इस चे कोशिस कर रहे हैं कि नहीं, हम इसको 500 mA measure करें तो वैसे cases में, यह तो बिल्कुल नहीं measure नहीं कर पाएगा अब आप 1 amp, 2 amp, 5 amp की बात करें 1 amp मतलब 1000 mA यह और भी उसके लिए difficult हो जाएगा ऐसे case में, galvanometer को कैसे हम convert कर लें ताकि इससे जो current जा रहा है, वो current का range बढ़ जाए जैसे अभी हमने दिखाया कि maximum deflection ने 10 mA पे सो करता है तो यह IG मान लिया इसको 10 mA और इधर से आप 1 amp मतलब 1000 mA पास कराना चाहते हैं कि यह measure कर लें, ओके, इतना जादा current अगर इससे direct हम पास कराएंगे तो हो सकता है कि galvanometer damage हो जाए, ऐसे कि इसमें इस galvanometer को बचाना भी है तो फिलहाल हमारी कोशिस यह रहेगी, कि यह 10 mA जिस पे फूल सकल डिफ्लेक्शन सो कर रहा है उतने पे ही फूल सकल डिफ्लेक्शन सो करें एक दूसरा रास्ता निकाल लिया जाए, एक bypass निकाल लिया जाए जिस bypass से जो बचा हुआ current चला जाए, लेकिन अगर इसको सीधे wire से connect कर दिये तो इसका resistance कुछ नहीं रह जाएगा, तो total current वहीं से चला जाएगा फिर तो यह measurement की बात ही नहीं होगी, तब तो यह अपने null point पे, zero point पे ही indicate करेगा तो वैसे केस में हम यहाँ पर एक resistance यूज करेंगे, resistance, small resistance होगा, जिसको sunt resistance भी बोलते हैं such that 1000 में से 10 milliampere ही यह accept करेगा, तो 990 milliampere जो है, वो आपको इस तरफ से जाना होगा यह अगर आप सो कर रहे हैं, तो वैसे केस में आप देखिए, यह बन गया एक ammeter और अब यह full skill deflection 10 milliampere के लिए नहीं, 1 ampere मतलब 1000 milliampere के लिए सो करेगा अब अगर आपने यहाँ पर current को कम कर दिया, मान लिजए कि यहाँ पर 500 milliampere कर दिया, मतलब 0.5 ampere कर दिया तो वैसे केस में क्या होगा, जो current है, proportionate rate में बटेगा और अब इस पार्ट से, cent से 495 milliampere जाएगा और उसी ratio में यहाँ से 5 milliampere जाएगा तो अब यहाँ पर जो deflection होगा, full scale आपको नहीं मिलेगा यह अगर current हमने कम किया, तो यहाँ half scale, middle में deflection मिलेगा अगर यहाँ पर 200 milliampere कर दिया, तो और कम हो जाएगा तो इस तरह से आप zero से लेकर के 1000 अगर पहले वाला डिजाइनिंग कर लिया आपने जैसे यहाँ पर cent fix कर दिया, 1 ampere के लिए बनाया तो उसका range 1 ampere हो सकता है आप चाहें तो इसको 5 ampere वाला range भी बना लेंगे अगर मान लिजे कि full scale deflection 10 milliampere पे आता है तो इधर से जो current जाएगा, यह जाने वाला current 4990 milliampere current जाएगा और उसी proportion में यह deflection behave करेगा तो इस तरह से अगर आप एक small resistance connect करते हैं parallel में जिसको sunting बोलते हैं तो sunting resistance connect करने के बाद से यह जो galvanometer था वो आपको convert हो गया किस में तो ammeter में अब हम थोड़ा सा mathematically इसको देखना चाहेंगे कि कितना sunting apply करने पे क्या range मिलेगा तो suppose किजिए कि current आपने यहां से आई दिया वैसे केस में आई जी इधर से जो पास हो रहा था पास होगा remaining current जो है इस तरफ से पास होने वाला ओ आई माइनस आई जी होगा अब ध्यान दो point पे देंगे जिसके बीच में galvanometer और sunting दोनों ही connected हैं यह galvanometer का एक resistance regime कर लेते हैं RG क्योंकि उसमें coil wind किया हुआ है तो coil wind किया हुआ है तो obvious है कि उसका कुछ ना कुछ रेजिस्टांस होगा तो वैसे कि इसमें अगर हम इस point में galvanometer के path से potential difference मेजर करते हैं तो galvanometer के path से potential difference ohm slow से IG into RG होगा और यही हम इस path से sun resistance के path से मेजर करते हैं तो हमारे पास पोटेंशिल difference दो point के बीच का होगा वो आपके पास I minus IG into S के बराबर होगा because point दोनों common हैं और common point के बीच में potential difference हमेशा same होता है potential difference हमेशा point dependent है path independent होता है path आपने change भी किया तो potential difference change होने की बात नहीं होगी यानि यह दोनों ही potential difference equal है तो वैसे case में आपके पास S का एक expression आ जाएगा जो S is equal to IG divided by I minus IG into RG जहाँ S क्या है तो S यहाँ पर sunt resistance है जिसको parallel में connect किया है आपने to convert a galvanometer into an ammeter of desired range यहाँ desired range का मतलब जितना current आप चाहते हैं आई अगर 1 ampere चाहते हैं तो 1 ampere के लिए sunt use करेंगे जैसा reading आएगा दूसरा अगर आप चाहते हैं कि नहीं हम इसको 10 ampere औला बना दे तो 10 ampere औला भी कर सकते हैं तो यह depend करेगा और भी चीजे हैं जहाँ पर एक तो आपके पास IG की बात हुई यह current है full scale deflection यह current है full scale deflection देगा galvanometer का और दूसरा जो है आपके पास इसमें quantity दिख रहा है वो आपके पास RG दिख रहा है RG यह galvanometer का resistance है quail लगाते हैं तो उसमें कोई नो कोई resistance होगा ही and अगर आप यहाँ पर बात करें I तो I basically क्या हो गया एक range of a meter जितना maximum current a meter से measure कर सकते हैं वो उसका range of a meter कहलाएगा जैसे आप एक question देख लें question इसक्रिन पे दिख रहा होगा question मैं आपको IG दे दिया है 10 milliampere RG दे दिया है आपको 100 ohm and I की बात कर रहा है एक question में मान लिजए कि यह 1 ampere है तो वैसे किसमें आपके पास S formula आपको already given है जोले solve करके आप भी देख लीजिए थोड़ा से वीडियो pause करके S का value आपको मिल जाएगा IG आपने 10 into 10 का power minus 3 कर दिया यहाँ पर 1 minus 10 into 10 का power minus 3 कर दिया and into 100 कर दिया ऐसे किसमें जो calculation होगा एक बात आप साफ दिख रही होगी आपको कि 1 में से 10 to the power minus 3 minus करेंगे तो लगवग negligible change आएगा उपर आपके पास हो गया 10 into 10 का power minus 3 into लगवग 100 जो कि 1 ohm के आस पास आएगा इसका answer आपको 1 ohm आएगा इसी तरह से अगर suppose कर लिजिए कि आपके पास एक second question यह question में 2 जो है ओ मिला इसमें यह आपको ऐसा बोला कि जो current I है पता नहीं कि I कितना है यह उसका 5% है यह इसका 5% of I है और range of sorry galvanometer resistance जो है 95 ohm है अब आपको sun resistance कल्कुलेट करना है तो एक बार आप try करें पीडियो पास करके देख सकते हैं कि उसके लिए sun resistance कितना होना चाहिए उपर तो आपके पास 5% of I था तो उसके हिसाब से यह 5 I by 100 हो जाएगा नीचे आपको I minus 5 I by 100 इस फोर्मले से और RG का value 95 है जब solve करेंगे तो उपर हो गया 5 I by 100 और यह हो गया आपको 95 I by 100 into 95 सब कैंसल होने के बाद से यह 5 ओम आएगा ओके सो यहाँ पर इस तरह से रेजिटांस आप कल्कुलेट कर सकते हैं कुछ और बात हैं इसके बारे में काफी इंपॉर्टेंट है जहां गयल्वैनो मीटर की बात कर रहे हैं तो थोड़ी सी बात उसकी भी कर लें अगर आपने एक सिंबल R A लिया R A E इस गयल्वैनो मीटर रेजिटांस जो गयल्वैनो मीटर का टोटल रेजिटांस है एक्वेलेंट रेजिटांस है वो आपने R A ले लिया अब ऐसे केस में क्या होगा आप देखें इस पूरे device को galvanometer बोल रहे हैं एक resistance S और दूसरा RG parallel में connected है तो obvious है कि 1 by RA is equal to 1 by S plus 1 by RG आप लिखेंगे यहां से आपके पास RA is equal to क्या आ जाएगा S into RG calculation आप कर लें और आप check कर लें यह मिलेगा तो यह तो इसका equivalent हो गया अच्छा एक और बड़ी बात अच्छी बात parallel में जब भी connect करते हैं आप बात series and parallel combination की पहले भी बताई जा चुकी है आपको कि यह less than smallest resistance होता है तो यह तो RG और S से भी छोटा होगा इसमें S सबसे छोटा होगा क्योंकि आपने बोला ही है कि small resistance connect किये हैं galvanometer का जो भी resistance हो उसके हिसाब से तो जब भी आप resistance की बात करेंगे यहाँ पर resistance of ammeter, galvanometer resistance और sun resistance दोनों से छोटा होगा अब देखिए यह दूसरा point आप यह भी note कर सकते हैं कि आपके पास अगर यह तीन डिवाइसेस दे दिये गए एक ammeter, दूसरा mili ammeter और तीसरा micro ammeter कई बार question में आता है ammeter के रिष्टांस को आरे बोल दिया mili ammeter के रिष्टांस को rma बोल दिया micro ammeter के rma बोल दिया अब इसमें क्या pattern होगा, क्या order होगा ओके, तो देखिए पहले भी हम समझा रहे थे कि i को जितना जादा करना है sun को उतना कम करना होगा और sun जितना कम होगा, r उतना ही कम होगा, इसके हिसाब से अगर range बढ़ता है तो resistance घटता है, और अगर ऐसा है, तो इस order में resistance of ammeter mili ammeter and micro ammeter होगा, ओके, ये बात भी बहुत important है जिसको आप समझ लें, आप जान लें, आपके काम की बात है next point जो है इसके बारे में ओ आपको third point third point क्या है, कि range जो है जो भी आपने fix किया can be increased, बढ़ा सकते हैं but cannot be decreased, ammeter का range आप बढ़ा सकते हैं, लेकिन decrease नहीं कर सकते, घटा नहीं सकते, अब ऐसा क्यों, ओके, तो इस बात को भी समझ लें ये जो पूरा device आपने बना दिया है, ये ammeter हो गया, ओके, ये आपको एक cabinet के अंदर मिल जाएगा बना बनाया, अब अगर आप इस ammeter से चाहते हैं, कि नहीं इसका range change कर लें, तो आपके पास दो possibility है, एक या तो इसके series में resistance जोड़ेंगे, ओके, देकि series में resistance जोड़ेंगे, तो क्या होगा ये i current, इसमें से i minus ig sorry, ig current इधर से i minus ig current, ओके अब ये current यहाँ पर फिर i, ओके, तो जितना range था, अगर ये range 1 ampere का था, तो यहाँ भी 1 ampere का ही range रह जाएगा आपको current वही पास होगा, यानि series में हम resistance अगर जोड़ भी दिए तो ये बात नहीं वनी, अब दूसरी possibility हमारे पास क्या है हम यहाँ पर एक काम करें, एक और resistance parallel में जोड़ते हैं parallel में जैसे ही कोई भी resistance जोड़ेंगे, okay तो वैसे किस में क्या होगा कि ये total resistance घट जाएगा, और तब यहाँ से एक और branch मिल गया इसको current जाने के लिए, तो current का amount बढ़ जाएगा तो अब क्या है, कि parallel में जोड़ेंगे, तो ये current 1 ampere से 2 ampere, 2 ampere से 5 ampere जैसा चाहेंगे, वैसा बन सकता है, यानि range can be increased, but cannot be decreased आप इसको decrease नहीं कर सकते, okay चलिए, fourth point भी काफी important point आपके पास है ये आरे जो है हना, is equal to zero, किसके लिए, तो for an ideal ammeter, अगर ammeter ideal हो, तो ammeter resistance, small तो बोली रहते, negligible negligible small भी बोलेंगे यहाँ पर, और वैसे केस में ये device ideal हो जाएगा, ऐसे सब को मालूम है, कि ideal device बनाना और बना तोनों ही impossible है ammeter is always connected in series ये भी क्यों mandatory है, ये भी आप देख लें suppose कि ये कि आपके पास एक यहाँ पर कोई register था sale आपका, यहाँ connected था ये आपको 12 वोल्ट का था ये आपको assume कर लें, कि 3 ओम का था ऐसे केस में इसका current calculate कर सकते हैं, current I is equal to okay, 12 by 3 is equal to 4 ampere पास होगा अब इसी circuit में, अगर आप total current को measure करना चाहते हैं, क्योंकि ammeter का काम ही है current को measure करना तो वैसे केस में हमको एक series में ammeter polarity को कुछ इस तरह से रखते हुए connect करना पड़ेगा अब देखे 3 ohm 12 यहां भोल्ट था ammeter के resistance को ideal case में हम 0 मान चुके हैं अगर ideal नहीं हो तो उसके कारण क्या होगा वो भी देख सकते हैं यहां मान लिजे इसका 1 ohm resistance हो जाए ऐसे 1 ohm से भी कम होगा लेकिन मान लिजे इस case में तो ऐसे case में अब देखे नया current जो है वो 12 divided by 3 plus 1 4 means 12 by 4 3 ampere current change हो गया बट जो sunting आपने किया है कुछ इसी साब से किया है कि इसका resistance negligible हो negligible मतलब क्या है 0.1 ohm हो 0.2 ohm हो like that तो ऐसे case में जो current है वो nearly equal to पहले वाले case that is 4 ampere के पास रहेगा तो ये total current को effect नहीं करेगा series में connect करने के बाद due to its low resistance दूसरी बात हाँ एक बात तो है कि ये actual current से थोड़ा कम ही measure करेगा क्योंकि इसका अपना resistance complete negligible तो नहीं होगा हाँ दूसरी बात अगर आप इसको parallel में connect कर दें तो क्या होगा अगर आपके पास ये 3 ohm का register था cell 12 volt का edge it is और आप इसको parallel में कुछ इस तरह से connect कर दिए तो वैसे case में क्या होगा वो भी देख लिए यहाँ पर current जो 4 ampere आ रहा था जो आना चाहिए था पहले का calculation उसका certain part current इधर से जाएगा और remaining part इधर से भी जाएगा तो वैसे case में current दो ब्रांच में बट गया ammeter के through full current पास नहीं हो रहा है और ammeter को जो duty मिली थी कि circuit के total current को measure करना वो नहीं कर पाएगा दूसरी बात low range chance के कारण इससे अचानक high current पास कर जाएगा और वैसे case में sword circuiting का chance बनता है तो ammeter का damage होने का chance probability भी बढ़ जाएगा को एचा था पास competit आ हन्या अ कर लाएगा